राजस्थान की भोगोलिक विश्यस्ताओं के बारे में अपन बात कर रहे थे जिसके दो पार्ट आपको अधरी प्रवाइडी करवाई जा चुके हैं अगर विताक आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो उसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहे हैं वहां कि सबसे निम्रितम बिंदु कौन सा है यह आपको बताना है देखे यह जो आपको चार जीलों के नाम दे रहे हैं इन में से सामबर जील क्या होगा इसका करेक्ट आंसर होगा आप कौन-कौन से पोइंट है जो आपको नोट डाउन करने हैं देखे भारत में खारे पानी की जीलों के अगर अपने बात करें तो चिलका जील भारत में सबसे बड़ी खारे पानी की जील है उसके बाद में दूसरा नमबर आता है वो सामबर जील का आता है तो भारत में खारे पानी की दो प्रमुक जीले हैं उसमें चिलका जील के बात करें तो भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की जील चिलका जील को माना जाता है और भारत के ओडिसा राजे में ये चिलका जील इस्थित है वहीं सामबर जील की बात करें तो जेवपूर राजस्तान में ये इस्थित है सामबर जील जेपुर जोदपुर नेशनल हाईवे 65 के ओपर ये रिष्टित है और सामबर जील है वो एक खारे पानी की जील है राजस्तान की सबसे बड़ी खारे पानी की जील कौन शील है ये तो बात हो गई राजस्तान के रिस्पेक्ट में अगर इंडिया के रिस्पेक्ट में इसकी बात की जाए तो 8.7% पूरे भारत के रिस्पेक्ट में अगर सामबर जील के नमक उतपादन के बात करें तो 8.7% केवल सामबर जील से ही उतपादित होता है यहां का जो नमक उत्पादन करने कारिया है वो हिंदुस्तान सामबर साल्ट लिमिटेड नमक कार खाना या इसको एक कमपनी बोल सकते हैं यह एक भारत सरकार का किंदर सरकार का उपकरम है जो की सामबर जील से नमक उत्पादन करने कारिया करता है अब सामबर जील में जल की आपूरती करने के लिए कौन कौन सी नदिया है यानि कि सामबर जील की कौन सी यहाँ पर साइक नदिया है वो आपको बतानी है तो टोटल पांस नदियों का पानी आकर गिरता है इस सामबर जील में जिसमें एक है मेठा नदी, मन्था नदी, खारी नदी, खंडेला नदी और रुपन कर नदी ये पांच नदियां सामबर जील में जल्ड की आपूर्ती को पूरी करती है सामबर जील का विस्तार कहां कहां पर है तो देखे सामबर जील का जो विस्तार है वो राजस्तान राज़े में तीन जीलों में पढ़ता है वो तीन जीले हैं एक तो जेपूर एक है अजमेर और एक है नागोर जैपूर अजमेर और नागूर ये तीन जीले राजस्तान के एसे हैं जिसमें सामर जील विस्तरत है सामर जील का सरवाधिक जो विस्तार है वो राजस्तान की राज़दानी पिंक सिटी गुलाबी नगर रास्तान का पूरो का पेरिस्ट के नाम से भी जिसको अपन जानते हैं जेवपूर जिले में पढ़ता है इसके लावा बिजोलिया शिलालेक तो देखें बिजोलिया जो शिलालेक है वो राजस्तान राज्य के भीलवाड़ जिले में मिला है और बिजोलिया सिलाले के अनुसार संबर जील का जो निर्माण है वो 551 इस्वी में करवाए गया था ये काफी ज़्यदा इंपोर्टेंट है 551 इस्वी में करवाए गया था चोहान सासक थे उस समय वाशुदेव चोहान इनका नाम है चोहान मरंस का संस्तापक भी इनको माना जाता है और राजहन स्पक्सी सामबर जील के पास में सरवादिक बात्रा में ये पाये जाता है नेक्स्ट बात आती है देवियानी तीर्थिस्थल की देवियानी तीर्थिस्थल तीर्थों की नानी के नाम से इसको जानते हैं हमने रास्तान के जीलेवार अद्धिन की जो स असकुंड दोलपुर को कहा जाता है उसी तरिके से तीर्थ राज तीर्थों की नानी किसको कहा जाता है तो किसको कहा जाता है देवयनी तीर्थ स्थल को कहा जाता है देवयनी तीर्थ स्थल देवयनी माता का एक तीर्थ स्थल है और प्रतेक वर्स वेसाक पॉनिमा के दिन य अगला देर रिखा है राजस्तान की पूरव से पस्चिम पूरव से लेकर पस्चिम और उत्तर से लेकर दक्र negro उत्तर से लेकर दस्तिंग तो ऑाट सो से बस्चिम अगरोव से पस्चिम confess नागोर्डव में में तो एक करती हैं अगला किशन आपको दे रखा है राजस्तान का उत्तर से दक्सिंड और पूरव से पस्चिंड जो विस्तार है वो करमश है कितना है उत्तर से दक्सिंड कितना है तो मैंने आपको बतायता है भी 826 किलोमेटर उत्तर से दक्सिंड है पूरव से पस्चिंड कितना है त 70 degree 17 minute पूलवी दिसांतर है रेड कलिफ रेखा राजस्तान में विस्तार है यह जो आपको रेड कलिफ रेखा दे रहे है यह रेड कलिफ रेखा पाकिस्तान के साथ में बोर्डर शेयर करती है इसका विस्तार कहां पर यह आपको बताना है तो यह जो चार उप्सन आपको दे रहे हैं इनमें से हिंदुमलकोट गंगानगर से यह सुरू होती है और बाखासर बाडमेर तक यह विश्तरित होती है तो यहां से यह हिंदुमलकोट गंगानगर से सुरू होती है और बाखासर बाडमेर यहां तक इसका विश्तार है ये रेट गिलीप रेखा 1070 किलोमेटर इसकी लंबाई है कौन से जीले से 70 डिग्री पूरवी देसांतर रेखा गुजरती है 70 डिग्री पूरवी देसांतर रेखा कौन से जीले से गुजरती है 38401 वरक किलोमेटर जिसलमेर का क्षेतरफल जो कि राजस्तान का सभी जीले है राजस्तान में 33 जीले सबसे ज़्यादा जिसलमेर जीले का ही क्षेतरफल है राजस्तान का पस्चिम से पूर्वी जो देसांतर विश्तार है वो कितना है पस्चिम से पूरवी so 50 degree 30 मिनट से लेकर 58 degree 17 मिनट पूरवी दे सांतर है राजستान नामकरण किसने अपनी प्रसिद कर्थी में किया है राजस्तान का जो नामकरण है यह जो पर्देश है इसका नाम राजस्तान किसने दिया है यह आपको बजाना है तो करिनल जेमस्टोड के दोरा ये राजस्थान सब्द कहे कर पुका रहा है करिनल जेमस्टोड ने इस राज्ये को रायथान इसी को रजवाडे या इसी को राजस्थान के नाम से पुका रहा है उसमें राजस्तान सब्द नाम से इन्होंने परियोग किया है इस परदेश विशेश के लिए इस पुस्तक का जो दूसरा नाम था वो ये भी था कि Central and Western State of India या Central and Western राजपूत State of India के नाम से भी इसको जाना जाता है इस पुस्तक का पहली बार हिंदी में जो अनुआद है वो राजप्तान के परशिद इतियासकार गोरी संकर हिराचंद ओजा के दौरा किया गया था इसे हिंदी में प्राचीन राजप्तान का विशलेशन भी कहा जाता है करणनल जेम स्टोड 1818 से लेकर 1821 के मद्दे मेवाड यानि के उदेपूर परांद के पॉलिटिकल एजेंट थे और उन्होंने अपने गोड़े के उबर बैट कर गुम गुम कर इतियास लेकर नका कारी किया था इसलिए करणनल जेम स्टोड को गोड़े वाले बाबा के नाम से भी जाना जाता है एक्जाम में किसना आता है कि गोड़े वाले बाबा के नाम से इसको जाना जाता है तो करणनल जेम स्टोड को ही जाना जाता है अगला क्रिशन आपको दे रखा है राजस्तान की जो इस्तलिय सीमा है उसके लंबाई कितनी है तो राजस्तान की इस्तलिय सीमा की लंबाई है 5920 किलो मेटर अब राजस्तान की मेप में आप यहां पर देख सकते हैं टोटल जो इस्तलिय सीमा है उसकी बात करें तो 5920 किलो मेटर टोटल है अंतरास्ट्री सीमा की लंबाई जो रेड गलिफ रेखा है पाकिस्तान के साथ में सांजे करते हैं रास्तान के चार जिले उसमें 1070 किलोमेटर की है जिसमें से गंगानगर 210 किलोमेटर की सांजा करता है उसके बाद में बिकानेर 168 किलोमेटर की सबसे कम सांजा करता है सबसे जियता जिसल मेरे की लगती है 464 किलो मेटर और बाड मेरे की 222 किलो मेटर तो इस तरके से टोटल 1070 किलो मेटर की अंतरास्ट्री सीमा लगती है उसके बाद में बाकी जो जीले बच गए वो अंतराजी सीमा संजा करते हैं 4850 तो ये 4850 और 1070 किलो मेटर टोटल जो सीमा है वो क बाद में एधरा होगे तो उत्रप्रदेश के साथ में 877 किलोमेटर मद्य प्रदेश के साथ में सबसे ज़्यदा में एकजीमम 1600 किलोमेटर की जो बोर्डर वापन सांजा करते हैं और गुजरात के साथ में 1022 किलोमेटर की बोर्डर वापन सांजा करते हैं नेक्स्ट कुसन आपको देखा राजस्तान का ख्षेतर फल है वो निमनिमें से किस देश के बराबर है राजस्तान का ख्षेतर फल कौन से देश के बराबर है तो देखे राजस्तान का जो ख्षेतर फल है वो जापान के लग भग बराबर है यह जो आपको चार ओप्सन देख का यहां पर यह तो उत्तर और पस्चिम यहां पर रास्तान है उत्तर पस्चिम धिस ओप फर्थ के हो जाएका का करेट आंशर हो जाएगा राज्तान का जो क्षितरफल है वो भारत के खुल क्षितर होगा कितना परतीसृत है तो 10.41 परतीस है तो रास्तान का खिश्यतरफल 322249 प्रकिलोमेट्र है रास्तान का खांश से विष्टार कितना है तो 23,3 उत्री एकसांस से लेकर है वो तो कौन से जिले से होकर गुजरती है और सतर डिगरी जो पूरी दिसांतर रेखा है वो कौन से जिले से होकर गुजरती है तो थोड़ देर पहले अपने सतर डिगरी दिसांतर रेखा के बारे में तो बात कर चुकी है जिसल मेर जिले से होकर गुजरती है और जो साड़ सतरा पूरी देशांतर, ओप्शन शेकिंड क्या होगा, इसका करेट आंसर होगा, नेश्ट क्यूसन आपको देर रखा है, राजस्तान इतिहास का जनक, गोड़े वाले बाबा के बारे में थोड़े देर पहले अपने बात की थी, कर्णल जेम स्टोड, तो कर्णल जेम स्टोड क्या होगा, इसका करेट आंसर होगा, अठारा सो गुन्टीस में कर्णल जेम स्टोड की जो पुस्तक आई थी, जिसको दे सेंटरल एंड वेस्ट रासफूत स्टेट ऑफ इंडिया के नाम से जानते हैं, रायथान, रजवाड़ा, राजस्तान नाम से इनों ने इस परदेश विशेज के लिए सब्द का परियोग किया था, तो रास्तान का इत्यास किसको कहा जाता है, कंडल जेम स्टोड को कहा जाता है, उसके बाद में नेस्ट किशन आपको दे रखाए, रास्तान का राज्य खेल कौन सा है, तो रास्तान का राजी खेल कुन सा है बास्केट बोल है और बास्केट बोल में कितने खिलाडी होते हैं बास्केट बोल में पांच-पांच खिलाडी होते हैं उमीद आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ से नया ही सीखने को मिला होगा and this is the complete analysis of the video thanks for listening, God bless you all